Hello what's up guys my name is Vinod Bahadur Thapa and बताना चाहूँगा गाइस आज का बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला because आज हम देखने जा रहे हैं grid view in our React e commerce website. जी हाँ गाइस, तो फाइनली ये बहुत ही ऑसम है एंड I know आप में से 99% आई मीन 99 भी क्या बोलना, 100% लोग ये जरूर जानना चाहते थे कि जब मैं ग्रिड पे क्लिक करता हूँ तो मुझे Grid View आता है, जब मैं लिस्ट पे क्लिक करता हूँ तो मेरा वो डेटा है List view में आ रहा है। तो ये कैसे हो रहा होगा यार, मतलब आपको थोड़ा सा अजूबा तो लगता होगा राइट, कि ये हो कैसे रहा है। ये देखो ग्रिड पे ग्रिड आता है, लिस्ट पे लिस्ट आता है। तो गाइस इसी डाउट को मैं क्लियर करने के लिए आज हम देखने जा रहे हैं हमारा grid view layout in React e commerce website. So guys कल का जो वीडियो था context API use reducer and जो डेटा हमने फेच किया वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। Source code बिल्कुल फ्री है, आपको कभी कुछ डाउट हो तो आप Source code जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा हम बहुत ही ज़्यादा करीब है 5 लाख सब्सक्राइबर के, एंड अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बिलीव में मैं आपको बिल्कुल निराश नहीं करूंगा, आगे इन फ्यूचर और ऑसम वीडियोस आने वाला है जिसको आपके लिए ही बेटर होगा वो, ठीक है। तो उसी बहाने प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। एंड Source code मैं आपको फ्री दे रहा हूँ तो उतना तो आई मीन हक बनता है बोलने का, राइट। तो ठीक है गाइस, तो देखिए ये Grid View बहुत मज़ा आने वाला है एंड आप सोच नहीं सकते ये इतना ज़्यादा ईजी होने वाला है, ठीक है। तो मैं चलता हूँ अपने वी एस कोड एडिटर पे, सिंपल है। देखो इतना हमने देख ली, आ, फिल्टर रिड्यूसर अपनी जगह, यहाँ पे अपनी जगह। तो अब मैं एक चीज़ ये दिखाना चाहूँगा कि Grid View एक List view है एंड हम सब कुछ पहले से ही हमारे बिहाइंड जो है बेसिकली context API में हमें सब कुछ सेट करना रहता है। तो मैं ऐसा क्या कोड लिखूँ, ऐसा क्या Logic लिखूँ जिससे ग्रिड पे क्लिक करता हूँ तो मुझे Grid View आ रहा है एंड लिस्ट पे क्लिक करता हूँ तो मुझे List view आ रहा है। एंड एक चीज़ तो मैं क्लियर कर देता हूँ कि List view के लिए ये मैंने कोड अलग लिखा है, Grid View के लिए मैंने कोड अलग लिखा है, इतना तो आपको पता चल गया। अब ये भी एक प्रकार से कह सकते हो कि यहाँ पे आप एक लिंक ऐड कर दीजिए, इस पे क्लिक करने पे एक, एक फाइल जहाँ पे आपने तीन, ए, अम, बेसिकली तीन कॉलम वाला, एंड इस पे क्लिक करने पे एक फाइल जिस पे आपने सिर्फ कंप्लीट एक रो पे एक ही कॉलम कर रखा हुआ है, इस तरीके से ये आप समझ लीजिए। तो फंडा इसका यही था, दो फाइल होंगे, एक में मैंने कोड इस तरीके से लिखा कि एक के नीचे एक आएगा, और दूसरा फाइल होगा जिसमें मेरे को पहले रो या पहला कह लीजिए या हर एक रो में मेरे टोटल तीन कॉलम्स होंगे। तो ये, ये तो आपको आइडिया आ गया कि टोटल दो फाइल्स हैं यहाँ पे। लेकिन Grid View वाला जो फाइल है, ठीक है, ध्यान से सोचो, आप सोचो ये मैंने कहीं तो देखा है ये, तो होम पे अगर मैं चलता हूँ तो होम पे तो ऑलरेडी है, तो होम पे ये आपका Grid View का जो फर्स्ट रो है ये वही है। तो क्यों ना जब मैं प्रोडक्ट के पेज पे Grid View पे मैं काम कर रहा हूँ तो मैं वापस से एक न्यू फाइल क्रिएट करके ये कंप्लीट कोड लिखने से बेटर क्यों ना मैं मेरे Grid View में मैं होम पे हमने ये जो कोड लिखा है उसको मैं कॉल कर दूं। और यहाँ पे तो मैंने फिल्टर प्रोडक्ट्स वाला जो एक, अ, डेटा था उसको यूज़ की, that's why मुझे तीन मिल रहा है। बट प्रोडक्ट्स वाले में मैंने ऑलरेडी पूरे कंप्लीट प्रोडक्ट्स गेट कर लिया, मैं उसको कॉल करूंगा, बेसिकली मैप मेथड लगा दूंगा उसमें।
समझ रहे हो? तो ग्रिड में हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें खाली होम पेज पे ये जो कोड है उसको हमें पास करना है। कैसे मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए। आइडिया आपको पता चल गया, दो फाइल होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड ग्रिड कौन सा है, लिस्ट कौन सा है, ये भी तो हमें पता होना ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं अगेन एक और स्टेट लेने जा रहा हूँ एंड मैं गाइस यहाँ पे लिख देता हूँ grid underscore view, sorry ये आपका एक ऑब्जेक्ट है, राइट। तो मैं ट्रू कर देता हूँ, बाय डिफॉल्ट ये ट्रू है, सिंपल, दिस इज इट, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया कि वहाँ पे ग्रिड दिखाना है या लिस्ट दिखाना है, वो इसके भरोसे। तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा ठीक इसके नीचे ये जो यूज इफेक्ट दिख रहा है, ठीक है। एंड हाँ, अब ये आप इसको हटा दीजिए, बहुत अजीब सा लग रहा है वो, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ ठीक इसके ऊपर to set the grid view, to set the grid view लिख देता हूँ मैं, control S save, this is it. ध्यान से देखिए अब मैं Grid View को कैसे सेट करूँगा। तो गाइस सिंपली मुझे यहाँ पे ये जो मेरा Grid View है ना, उसको लेके मुझे एक फंक्शन को यहाँ पे कॉल करना है। उस फंक्शन के अंदर क्या होगा मैं बताता हूँ। कॉन्स्ट मैं लिख देता हूँ सेट Grid View, ठीक है। अब ऑब्वियसली फैट एरो फंक्शन है, कोई बड़ी बात नहीं है। एंड यहाँ पे गाइस मैं सिंपली रिटर्न करना चाहूँगा, जब भी कोई फंक्शन कॉल करता हूँ आपको रिटर्न करना जरूरी है। एंड मैं डिस्पैच मेथड को कॉल कर रहा हूँ, उसके अंदर मैं एक टाइप पास कर रहा हूँ जो कि होगा सेट अंडरस्कोर Grid View, ठीक है, Grid View इस तरीके से। एंड दिस इज इट, और कुछ मुझे नहीं करना है, बस मुझे इतना करना था। ये जो मेरा सेट Grid View है इसको मुझे बॉटम ओवर हियर इसको मुझे पास करना पड़ेगा, ठीक है, दिस इज इट, ताकि इसका मैं यूज़ कर सकूं। तो कैसे ये जो मेरा सेट Grid View उसके अंदर ये जो डिस्पैच मेथड है वो मेरे क्या करेगा, इसको पहले कॉपी कर लेता हूँ। मेरा ये जो फिल्टर रिड्यूसर के अंदर ये जो मेरा एक्शन मेथड है उसको ट्रिगर करेगा। तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, मेरे को एक और केस मिल गया है, ठीक है, एक और मेरा केस आ चुका है इसका। एंड इसको मैं डबल कोट सिंगल कोट्स आपकी मर्जी, मैं यहाँ पे चलता हूँ रिटर्न। अभी देखना मैं क्या करने वाला हूँ। सबसे पहले तो जो हमारा स्टेट है एज इट इज़ उसको छेड़ना नहीं है। अब मेरा ये जो ग्रिड है, बेसिकली मेरा ये वाला जो डेटा है, सॉरी यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है, जस्ट यहाँ पे मुझे उसको वापस ट्रू कर देना है, बस इतना ही मुझे करना है। एंड I know guys, अब आप सोच रहे होंगे ये मैंने क्या किया भाई, और ये करने के इसके पीछे का रीज़न क्या है। सो गाइस मैं बताना चाहूँगा इसके पीछे का रीज़न ये है कि अब अगर मैं प्रोडक्ट्स वाले पेज पे चलता हूँ तो ये कंसोल जो उसको मैं हटा रहा हूँ, ये वाला जो डेटा है इसको भी मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे मैं प्रोडक्ट लिस्ट को कॉल कर रहा हूँ एंड ये जो प्रोडक्ट लिस्ट है आपको मालूम है ये मेरा वो फाइल है जिसमें मेरा सारा एपीआई का डेटा मुझे मिलने वाला है grid and then list view में। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे उनको लूप पे चलाना है, दैट्स वाई मैं ये जो मेरा फिल्टर कॉन्टेक्स्ट है उसको मैंने गेट की एंड सिर्फ गेट करने से काम नहीं चलेगा।
मुझे इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा, राइट। सो इंपोर्ट, uh, फिल्टर, एक सेकेंड मुझे इस तरीके से करना पड़ेगा। So we have a filter context, sorry not filter context provider, it's a filter context. So filter context, this is it, मेरा काम हो गया। अभी यहाँ पे मुझे सारा मेरा डेटा मिल रहा है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं एज इट इज़ इसको रख रहा हूँ। एंड साथ ही साथ मैं क्या करूँगा, जस्ट मैंने अभी जो एक फंक्शन क्रिएट किया था यहाँ पे, ये जो मेरा Grid View वाला, ठीक है, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड मैं मेरा प्रोडक्ट लिस्ट पे मैं उसको ऐड कर रहा हूँ। तो अब आप देखना, अब आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखो, ये जो मेरा रिटर्न वाला पार्ट है इसको मैं हटा रहा हूँ। ध्यान से देखना मैं क्या करूँगा, इफ मेरा ये जो सेट Grid View है, if it is triple equal to true, ठीक है, अगर इसकी वैल्यू ट्रू होती है, एक सेकेंड मैंने क्या लिखा ये, ठीक है, सो मैं रिटर्न करना चाहूँगा मेरा जो Grid View है उसको। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ Grid View करके इस तरीके से, ठीक है। तो सिंपली मैं लिख देता हूँ Grid View एंड यहाँ पे मैं एज अ प्रॉप्स, ठीक है, सो मेरा जितने भी प्रोडक्ट्स है एज अ प्रॉप्स, ये जो मेरा फिल्टर अंडरस्कोर प्रोडक्ट्स है उसको मैं पास कर दे रहा हूँ, दिस इज इट। एंड वो जो मेरा List view आएगा ना, उस पर मैं क्या करूँगा, अगर ये मेरा होता है फॉल्स तो मैं यहाँ पे मेरा जो List view है उसको मैं यहाँ पे पास कर दूंगा कुछ इस तरीके से। आप समझ रहे हो ये मैंने क्यों किया, तो समझ रहे हो ना, अगर ये फॉल्स रहा बेसिकली आपको कल के वीडियो में पता चलेगा List view, तो मैं List view को वहाँ पे दिखाना चाहूँगा, ठीक है। अगर Grid View ट्रू रहा तो मैं Grid View को दिखाना चाहूँगा। वो क्लिक वाले में तो आपको पता चल जाएगा, वो थोड़ी देर की बात है, लेकिन एटलीस्ट ये जो हमने एक यहाँ पे जो इनिशियल स्टेट में Grid View क्यों रखा उसका आइडिया आपको आ गया। उसके बेस पे ही मैं सेट एंड देन जो मेरा Grid View है उसको मैं दिखाने वाला हूँ। फिलहाल इसको मैं इस तरीके से साइड कर देता हूँ। तो ऑब्वियसली ये जो Grid View है गाइस, ये तो अभी तक मैंने क्रिएट की नहीं है, तो मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। Grid View नहीं मैंने क्रिएट नहीं की है, new file grid view dot J S पे मैं चलता हूँ and let me tell you, अब आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। देखो guys, React arrow function component with export इतना ज़्यादा ईजी एंड, uh, मेरे पास ऑलरेडी इसका जो, uh, मतलब जो भी उसका स्टाइल है गाइस वो मेरे पास पड़ा हुआ है यहाँ पे। सो मैं चलता हूँ ठीक इसके नीचे कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये जो रैपर इसने दिखा रहा है इसको प-, मिल नहीं रहा है ये रैपर क्या चीज़ है, तो वो मिलेगा भी कैसे। सबसे पहले तो मैं जो स्टाइल है उसको मैं इंपोर्ट करा देता हूँ, स्टाइल फ्रॉम स्टाइल component, ठीक है। मैं टॉप पे चलना चाहूँगा यहाँ पे। अब ये जो मेरा, अ, रिटर्न वाला जो पोर्शन है यहाँ पे मेरा ये जो रैपर है उसको मैं यूज़ करने वाला हूँ। एंड यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो मैंने यहाँ पे डेटा पास किया है, ठीक है। अगर आप प्रोडक्ट लिस्ट पे देखोगे तो मैंने यहाँ पे मेरा जो डेटा है वो पास किया है, ये देखो using products as a props, ठीक है। तो मैं यहाँ पे उसको गेट कर रहा हूँ। तो नाउ गाइस बहुत ही ज़्यादा ईजी, अब बच्चों वाला काम है। यहाँ पे सिंपली क्लास नेम पे मैं सेक्शन रख दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं गाइस एक, अ, कंटेनर बना रहा हूँ, ठीक है। कंटेनर में देखो टोटल कितने हैं वहाँ पे, तीन है, एक दो तीन, कहाँ पे तीन है बोलने से इधर ये देखिए ना, टोटल कितना, एक दो, टोटल थ्री कॉलम्स है। तो ग्रिड grid hyphen है ना, जी हाँ hyphen three hyphen column, this is it. इसके बाद अब मुझे खाली लूप चलाना है। So we have this products dot map method, आपका यहाँ पे फैट एरो फंक्शन आएगा, परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे आपका करंट एलिमेंट आने वाला है, ठीक है। आपका प्रोडक्ट का करंट प्रोडक्ट भी कह सकते हो या तो current element and then ID. अब मुझे यहाँ पे गाइस ध्यान से देखो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक सेकेंड रिटर्न लिखना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे एक component को कॉल करूँगा फ्रॉम माय प्रोडक्ट. ये देखो ये वही component है जिसके थ्रू मैंने वो तीन मेरे होम पेज पे दिखाया था, तो मैंने इसको कॉल किया। ऑब्वियसली ये मैप मेथड के अंदर है तो आपको की पास करना पड़ेगा एंड की में मैं गाइस डायरेक्टली मेरा जो करंट एल का जो आईडी है उसको मैं पास कर दे रहा हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है गाइस करंट एलिमेंट के अंदर जो आईडी है वो ऑलवेज डिफरेंट होने वाला है। हालांकि मैं इस आईडी का भी यूज़ कर सकता था लेकिन वो सही नहीं है, ठीक है। एंड अब मैं यहाँ पे मेरा सारा का सारा जो मेरा करंट एलिमेंट वाला जो डेटा है वो मैं पास कर दे रहा हूँ। सिर्फ इतना लिखने मात्र से, तो गाइस अब आप जादू देखिए, सिर्फ इतना लिखने मात्र से मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ मेरे पेज पे and grid view is not defined बता रहा है, ऑल राइट, उसको हम टैकल कर लेते हैं। Grid view is not defined. So ये जो Grid View है मेरे प्रोडक्ट लिस्ट पे चलना पड़ेगा, इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैं तो इंपोर्ट करना ही भूल गया। Import grid view from grid view, ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। तो आई थिंक गाइस ये जो आईडी है इसकी मुझे नीड नहीं है, मैंने जो जो उसमें लिख दी, बट जो भी हो मुझे एक बार ये देखना है कि ये जो मेरा प्रोडक्ट्स है इसमें मुझे मेरा डेटा मिल रहा है या नहीं, ठीक है। हम इसको देख लेते हैं एक बार। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, हालांकि करने की नीड नहीं होती, और रिलोडिंग हो जाता है। एंड कंसोल पे अगर हम चलते हैं एंड मैं एक बार यहाँ पे चल के प्रोडक्ट पेज पे मैं चलना चाहूँगा ये देखने के लिए कि क्या हो रहा है यहाँ पे। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमें ना ही कोई वार्निंग आ रहा है, नहीं कोई एरर, ये तो बहुत अच्छी बात है, है कि नहीं। लेकिन प्रॉब्लम है कि हमें हमारा वो कंसोल जो है ना वो भी नहीं मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मुझे ये जो कंसोल है वो नहीं मिल रहा है। इसका सीधा सीधा मतलब ये कि वो कभी Grid View वाले पेज पे आया ही नहीं। And set grid view triple equal to true में क्या प्रॉब्लम हो गया, मेरे को एक बार वो देखना है। मैं एक बार ऐसे करूँ तो क्या होता है, नहीं। तो आई थिंक गाइस uh, मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा कि मेरा ये जो सेट Grid View है एंड uh, जी हाँ मैंने इसको इंपोर्ट तो किया है, मैं यहाँ से इसको हटा रहा हूँ, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आपको याद होगा मेरा ये जो फिल्टर कॉन्टेक्स्ट है बाय डिफ़ॉल्ट तो ट्रू है एंड मेरा जो फिल्टर रिड्यूसर है उसमें भी अगर आप ध्यान दोगे तो मैंने उसको ट्रू करके ही रखा है, ठीक है गाइस। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ फिल्टर कॉन्टेक्स्ट प्रोडक्ट लिस्ट, तो मैंने सिंपल रखा एंड ऑब्वियसली ये ट्रू है, मुझे मालूम है। तो बस अब मैं इतना करता हूँ एंड यहाँ से मेरा जो डेटा वो Grid View पे जाएगा। Grid View में मैंने एक कंसोल किया था कि डेटा मिला या नहीं वो देखने के लिए, एंड उसको लूप चला के, क्योंकि वो मेरा एरे था, उसको लूप चला के मैंने एक और component को कॉल कर दिया जो कि मेरा प्रोडक्ट करके।
तो मैं आपको वो भी जल्दी से दिखा देता हूँ प्रोडक्ट। ये देखिएगा इस मेरा Product page सिंपल है, ये देखिए मेरा Product page ऑलरेडी ये सारा कोड हमने देख चुका है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, टॉप पे भी आप देख सकते हो। ये देखो Product page को कॉल करो करंट एलिमेंट, तो ये जो डेटा है उसमें ये सारा डेटा को वो डिस्ट्रक्चर कर रहा है, जो कि मैंने यहाँ पे पास कर दिया। ये देखो मैंने सारा डेटा पास किया हुआ है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था जब हम इस पर काम कर रहे थे सिंगल Product page का जो डेटा मैंने कहा था उस समय आपको ये कहा था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे काम आएगा। तो देखो आज काम आ गया। तो मैं बेसिकली ये वाला जो फाइल है उसको कॉल कर रहा हूँ यहाँ पे, एंड मैंने कहा था अब हमें कुछ कोड लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम रीयूज़ कर सकते हैं। So three two one and boom guys, ये देखिए मुझे मेरा डेटा आ गया बराबर Grid View से आप देख सकते हो। इसको मैं हटा रहा हूँ एंड ये मेरा Grid View हो गया। ये देखिए मेरा बारह का बारह डेटा यहाँ पे मुझे आ गया। तो गाइस आपको कैसा लगा? एंड द बेस्ट पार्ट, अगर इस पर मैं क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस अब मुझे इसका डेटा आ रहा है, क्योंकि मेरे होम पेज पे तो सिर्फ तीन ही डेटा था, चाह के भी मैं बाकी का डेटा डिटेल्स नहीं देख सकता था। लेकिन अब मैं यहाँ पे अब कभी इसका मैंने देखा नहीं ये क्या चीज़ है। ये देखो ये घड़ी का रोलेक्स प्रीमियम, माय गॉड, इसको देखो कितना ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड ये सब कुछ हो रहा है बिकॉज मेरे प्रोडक्ट पे ऑलरेडी मैंने उस तरीके से कोड लिखा था। आ, कहाँ गया मेरा Product page? यहाँ पे देखिए nav link to single product and वो पर्टिकुलर आईडी। इसलिए मैंने कहा था ये पूरा एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, आपको स्टार्टिंग से रहना है। आई होप आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। Source code बिल्कुल फ्री है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को कोई डाउट ना हो। एंड प्लीज़ अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मैं आपको मिलता हूँ कल के वीडियो में, जहां हम देखेंगे list view. Till then guys, thank you so much, take care.